अपनी बेटी निरुपमा के डेथ के बाद करसनभाई पटेल ने उसी के घर में बुलाए जाने वाले नाम निरमा से Nirma washing powder बनाने की शुरुआत करी। उन्होंने बीएससी केमिस्ट्री के दम पर अपने घर के बैकयार्ड में washing powder तैयार करना शुरू कर दिया था। वो रोज़ सुबह ऑफिस जाते वक्त निरमा को डोर टू डोर सेल करते हुए निकलते और वापसी में भी यही करते हुए घर आया करते थे। ये प्रक्रिया करीब तीन साल तक यूँ ही चलती रही। इससे करसनभाई को समय दे दिया अपने कस्टमर बेस को और भी ज़्यादा साउंड करने का, एज वेल एज उन्हें कुछ और समय मिला खुद में और अपने washing powder में इम्प्रूवमेंट करने का भी। 1969 में जहाँ हिंदुस्तान यूनिलीवर का सर्फ तेरह रुपये में बिकता था, वहीं निरमा को सिर्फ साढ़े तीन रुपये में बेचकर मिडिल क्लास लोगों को खुश कर रहे थे हमारे करसनभाई। 1972 में इन्होंने अपनी जॉब छोड़कर अहमदाबाद के छोटे से इलाके में एक दुकान खोल ली। यहीं से उनके प्रोडक्ट ने लोकल लोगों के बीच पॉपुलैरिटी गेन करना शुरू कर दिया। जैसे जैसे करसनभाई का काम बढ़ता गया, उन्होंने वर्कर्स, कुछ सेल्समैन को भी हायर कर लिया। कुछ दिनों के अंदर ही निरमा ने गुजरात में अपनी पकड़ मजबूत बना ली। लोगों में निरमा के लिए एक क्रेज़ सा हो गया था और होता भी क्यों नहीं, जहाँ और मार्केट में सर्फ जो मौजूद थे वो कुछ ज़्यादा ही महंगे थे और करसनभाई ने लोगों के घर घर washing powder को पहुँचाने में, वो भी उनके बजट में, बड़ी मदद करी थी। बट गुजरात से निकलकर बाकी सिटीज़ में निरमा को काफ़ी संघर्ष करना पड़ा, क्योंकि रिटेलर उनसे क्रेडिट में सामान लिया करते थे और जब उनके सेल्समैन दुकान पे पैसे लेने जाया करते थे तो या तो वो उन्हें भगा देते थे या तो सारे पेमेंट को कल पे टाल दिया करते थे और वो कल आता ही न था। करसनभाई ने यह देखकर अपने लोगों की मीटिंग बुलाई और उन्होंने कहा, जो लोग, जो रिटेलर्स पैसे देते हैं पैसे ले लो और अगर पेमेंट नहीं मिल रहा है तो मार्केट से अपना सारा सामान उठा लो।
और आगे की डिलीवरी को भी रोक दो। रातों रात मार्केट से Nirma गायब हो जाने से सभी रिटेलर्स और कॉम्पिटिटर भौचक्के रह गए। करनसन भाई ने कुछ और ही सोच रखा था। उस समय हमारा देश काफ़ी तेज़ी से बदल रहा था और हमारे घरों में टेलीविज़न आ चुकी थी। एक महीने तक करनसन भाई ने Nirma का ऐड टेलीविज़न पे दिया। जया, सुषमा, सबकी पसंद Nirma, ये टैगलाइन हम भी कभी नहीं भूल सकते और ये दिया हमें Nirma washing powder ने। अब इस ऐड के कारण लोगों में Nirma का क्रेज़ और भी ज़्यादा बढ़ गया। लोग अपने घरों से निकल के मार्केट्स में, शॉप्स में, सुपर मार्केट्स में सिर्फ Nirma को ही खोजने लगे और Nirma था कि वो मार्केट से पूरी तरह ही गायब। करनसन भाई ने फिर अपने एम्प्लॉयज़ की मीटिंग बुलाई और उन्होंने कहा कि मार्केट में Nirma को अवेलेबल कराया जाए। उसके साथ ही उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट्स दिए जिसमें टर्म एंड कंडीशन लिखा था। टर्म एंड कंडीशन बेसिकली था कैश ऑन डिलीवरी, जो पेमेंट कैश में करता है उसे Nirma मिलेगा, otherwise no money no Nirma. Karsanbhai की इस पॉलिसी ने Nirma को एक नया मुकाम दे दिया। अब करनसन भाई की समस्या ख़त्म हो चुकी थी। Nirma एक पोजीशन पा चुका था। लोगों को अब Nirma ईज़िली अवेलेबल होने लगा। यही कारण है कि करनसन भाई के द्वारा स्थापित Nirma washing powder पंद्रह हज़ार लोगों को जॉब देता है। इस पूरी घटना को जानने के बाद मैं आपसे बस यही कह सकती हूँ कि हमें लोगों की सफलता दिखती है, मगर उनका किया हुआ परिश्रम नहीं दिखता। उनके चमक धमक, उनके कपड़ों की रंग रंग रंगत दिखती है, बट उनका धूप में तपा पसीने से लथपथ बदन नहीं दिखता। उनकी सक्सेस दिखती है, बट उस सक्सेस को पाने के लिए उनकी दी हुई कीमत जो उन्होंने चुकाई है वो हमें नहीं दिखती। सफलता पाने के लिए हमें सदा ही कष्ट उठाना पड़ता है। Thank you. Please do like and subscribe my channel.